तो दोस्तों ये जो है अपना Neowave wave theory के हिसाब से हम लोग जो है एक चार्ट स्पेसिफिक पूरा वीडियो है। इसके अंदर हम लोग जो है B H E L Bharat heavy electrical limited की जो कंपनी है उसके चार्ट को देखेंगे और उसके ऊपर जो है पूरा का पूरा मैं अपना व्यू दूंगा आने वाले कुछ सालों के लिए किस तरीके से उसके अंदर प्राइस के अंदर मोमेंटम आने वाला है और शॉर्ट टर्म में भी किस तरीके से उसमें काम होने वाला है, उसका पूरा का पूरा जो है एनालिसिस मैं आपके सामने रखूंगा Elliott wave neo wave theory के हिसाब से और डेट क्रोनोलॉजी, ये दोनों थियरी को मैं साथ में मिक्स करके आपके सामने जो है पूरा का पूरा एनालिसिस जो है रखने वाला हूं दोस्तों। ठीक है, अगर आप नए हैं तो हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि फ्रिक्वेंटली आपको नई नई अपडेट मिलती रहे। तो पिछले कुछ दिनों से अगर हम गिने पाँच छः महीनों से जिस तरीके से स्मॉल कैप मिड कैप में जो काम हुआ है और पूरा स्मॉल कैप मिड कैप जो है वो नीचे आया है, तो उस हिसाब से जो है काफ़ी लोगों को जो है ये पीएसयू स्टॉक के अंदर जो इन्वेस्टेड थे लोग उनको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा है। मार्केट हालांकि काफ़ी नीचे आ चुका है, ठीक है, और अभी यहाँ से जो है मार्केट के अंदर अगर मोमेंटम ऊपर की तरफ आता है तो कौन से ऐसे सेक्टर है, कौन से ऐसे स्टॉक है जो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं इन फ्यूचर, तो उसके बारे में हम लोग जो है ये स्टॉक स्पेसिफिक वीडियो लेकर एक एक करके हम लोग जो है आने वाले हैं और उसके अंदर अच्छे से आपके सामने पूरा एनालिसिस रखने वाले हैं। ठीक है, तो जैसा कि आप जानते हैं जब भी कोई इंपल्स वेव चलता है तो उसके अंदर एक दो तीन चार पाँच स्टेप में काम होता है और जब भी कोई करेक्टिव वेव आता है तो उसके अंदर ए बी और सी के हिसाब से काम होता है। ठीक है, तो एक करेक्टिव साइकिल यहां पर चालू हुआ था 2007 में B H E L Bharat heavy electrical के अंदर, और वो जो साइकिल था तकरीबन तकरीबन हम अगर बात करें 2007 से लेकर 2020, 13 इयर्स, 13 साल का जो एक वक्त बीता है, बहुत ही बुरा और इतना एक पैनिक माहौल क्रिएट करने वाला वक्त गुजरा है कि उस कंपनी के अंदर जिन लोगों ने भी इन वर्षों के अंदर investment किया होगा उनका पैसा नहीं बना होगा और काफी सालों तक उन लोगों ने जो है एज अ इन्वेस्टर बोलो या एज अ अगर मैं बात करूं एज अ कोई भी बंदा इसके अंदर पैसा डाल के बैठा होगा तो वो हमेशा से पेन में ही रहा होगा पिछले तेईस बारह तेरह साल के अंदर 2020 तक का ये जो बात है। और भी 2020 में लास्ट जो बॉटम लगा ये मार्च में इसका 19-20 रुपए के आसपास लगा और वहां से ये जो है आ, रिकवर होते होते ऊपर की तरफ अभी ये वापस दो सौ तेईस रुपीस के आसपास है। तो जहां पर इसका बॉटम लगा वहां से लगभग लगभग ये कीमत जो है टेन एक्स हो चुकी, ठीक है। हमने इसको रिकमेंड करना कब चालू किया, मुझे आज भी याद है, ये स्टॉक स्पेसिफिक याद है, क्योंकि उन दिनों जो है मैं, मुझे खुद कोविड हुआ था और मैं रूरल एरिया में शिफ्ट हो गया था, ठीक है। तो रूरल एरिया में आने के बाद मैं बैठा था और एक दोस्त का ही मुझ-, मुझको जो है कॉल आया था। उसने मुझे बोला था कि यार थोड़े बहुत पैसे मुझे जो है डालने हैं। वो वक्त पे सेकंड वेव का टाइम था, कोविड का सेकंड वेव का टाइम। तो उस वक्त पे मैंने उनको जो है ये स्टॉक रिकमेंड किया था तकरीबन तकरीबन साठ रुपए के आसपास। ये वाले जोन में मैंने कहीं पर उनको रिकमेंड किया था और उन्होंने अच्छी खासी चंक क्वांटिटी में इस चीज़ को खरीदा भी था, ठीक है। दो हज़ार तीन हज़ार स्टॉक उसकी कैपेसिटी के हिसाब से उसने खरीदा था और उसके बाद में उसने वो स्टॉक को जो है बाद में अस्सी बयासी रुपए के आसपास मुझे बिना पूछे जो उसने निकाल दिया था। उस वक्त मैंने बोला था जब उसने साठ रुपए पे खरीदा था कि मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक आने वाले वक्त में पाँच से छह गुना में भी पॉसिबिलिटी है, दस गुना तक भी हो सकता है और आने वाले वक्त में ये जो है, ये बात मैंने बोली थी उनको दो हज़ार इक्कीस बाईस की साल के आसपास कि ये छह सौ रुपये तक जा सकता है, जो कि साठ रुपए के आसपास का स्टॉक था, ठीक है। मैं अक्सर ऐसी बातें करता हूँ और मेरी ऐसी बातों को जो है लोग, अ, हंस के निकाल देते हैं, क्योंकि उनको एक्चुअल में पता नहीं है जिस तरीके से मैं काम करता हूँ, मेरी जो थियोरी काम करती है वो एक नायाब और लाजवाब चीज़ है, ठीक है। और आज अब हम इसको देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये तीन सौ के आसपास, यानी पांच गुना तो इसको हमने होते हुए मैंने अपनी आंखों से देखा, फाइव एक्स, ठीक है। मेरा पर्सनली इसके अंदर होल्डिंग था, अ, bhel के अंदर तकरीबन तकरीबन, अ, मैंने इसको जो है अस्सी रुपए के आसपास से बाय करना चालू किया था। मैंने पकड़ा इसको साठ पे था, बट उस वक्त पे क्योंकि मैं कोविड, मुझे खुद को कोविड हुआ था, तो मैं, अ, फाइनेंशियली थोड़ा सा जो है वो पूरा का पूरा, अ, उस वक्त पे investment के व्यू से नहीं देख रहा था, जैसे तैसे सर्वाइव करने के मोड में था। और वहां से ये चीज़ निकलती निकलती अच्छी खासी ऊपर गई और मैंने इसको जो है तीन सौ, अ, सॉरी, दो सौ अस्सी के आसपास बेचा भी था, ठीक है। दो सौ अस्सी के आसपास मैंने अच्छी खासी क्वांटिटी इसको बेची, मैंने अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट जो है बुक किया और अभी मेरे पास में इस चीज़ के कोई भी स्टॉक पड़े नहीं है, ठीक है। अभी मैं इसको फ्रेश नई एंट्री लेना चाहूंगा अगर मेरे पास कैपिटल अगर होता है तो। कैसे मैं आपको बताता हूं पूरा अभी, ठीक है। एनालिसिस मैं अभी चालू करता हूं। ये मैंने पूरी आपको स्टोरी बताई इसकी, ये स्टॉक कैसे मेरे साथ में कई सालों से जुड़ा हुआ है। अभी जब इसका इंपल्स वेव यहां से चालू हुआ, अगर मैं बात करूं तो तकरीबन तकरीबन यहाँ से ये जो खेल हुआ, यहाँ से खेल हुआ एक, ये दो, ये में पॉसिबल है तीन, ठीक है, या फिर एक, दो, ये तीन, यहाँ तक हो सकता है चार और पांच। ओवरऑल यहाँ पर इसकी एक पांच वेव की जो इंपल्स थी खत्म हुई, यहाँ पर पांच वेव की इंपल्स जो थी वो खत्म हुई और उसके बाद में एबीसी साइकिल इसका जो है स्विच हो गया। वो एबीसी साइकिल इसका था, वो यहाँ पर हम क्लियरली देख पा रहे हैं ए, बी और सी के हिसाब से उसने जो है अपना काम कंप्लीट किया। अभी अपने को अगर आप wave theory को जानते होंगे तो वहां पर हम बात करते हैं zero to B trend line हम ड्रॉ करते हैं और zero to B trend line का ब्रेकआउट हमें वक्त के हिसाब से मिलना चाहिए, कितना वक्त उसको लगना चाहिए। तो ये सी वेव डेवलप होने में जो वक्त लगा है उससे कम वक्त में ये जो है ऊपर की साइड में zero to B trend line हमें ब्रेक आउट मिलना चाहिए, पहली चीज। और दूसरी चीज ये बी वाला पॉइंट है उसकी हमको एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है, उसको भी हमें ब्रेकआउट जो है यहां पर ये ये जो पॉइंट है ये ये ओवरऑल ये वक्त और ये वक्त एकदम सेम है, तो इससे पहले यहां पर ब्रेकआउट हमें मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो ये zero to B trend line का तो ब्रेकआउट हो चुका है। अभी दोस्तों यहां पर बी की जो पैरेलल लाइन है उसका ब्रेकआउट हमें आने वाले वक्त में हो सकता है मिल जाएगा। और मुझे लग रहा है ये दो हज़ार ट्वेंटी, दो हज़ार तीस से पहले यहाँ पर जो है दो हज़ार उनतीस से, उनतीस के अगस्त से पहले ये ब्रेकआउट होना चाहिए और ये मुझे क्लियरली दिख रहा है। ये बात हो गया बड़ी टाइम फ्रेम का। अभी जब भी ये बड़ी टाइम फ्रेम से ऐसा निकलता है तो यहाँ पर जो मंथली टाइम फ्रेम की 200 की मूविंग एवरेज रहती है उसकी आगे जाकर सात या आठ गुना स्टॉक होता हुआ हमें नजर में आता है। तो ये मंथली टाइम फ्रेम में हम देखेंगे 80 या 90 रुपए था, तो तकरीबन तकरीबन 500 साढ़े पाँच सौ का टारगेट अभी भी मैं इसके अंदर जो है लेकर चल रहा हूं, ठीक है। ये पूरा का पूरा खेल है माइंडसेट का है दोस्तों। ये पावर ऑफ माइंडसेट मैंने यहां पर क्यों लिख के रखा है, अगर आपकी सोच यहां पर इस बुरे वक्त में अगर आपकी सोच बुरी हो जाएगी तो आप कभी भी जो है सक्सेस नहीं अचीव कर पाएंगे लाइफ में, ठीक है। ऐसे बुरे वक्त में हमें अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है और ऐसी अपॉर्चुनिटी में आकर हमें पैसा इन्वेस्ट करना है। ये इंपल्स वेव चालू हुई है तो ये अभी एक दो तीन चार पांच, ये बड़ा बहुत बहुत बड़ा खेल है, ठीक है। दो हजार तीन हजार तक भी जा सकता है, ये ऐसा बड़ा खेल है। बड़ी टाइम फ्रेम की इंपल्स वेव है, इतनी जल्दी जो है ये स्विच नहीं होती है, कि डायरेक्शन चेंज नहीं होती है, ठीक है। मैं इसको रिमूव करता हूं। अभी और एक चीज हमें इसमें क्या देखने को मिल रही है, यहाँ पर देखिए एकदम डल वॉल्यूम था और यहाँ से सडनली वॉल्यूम राइज हुआ, ठीक है। तो ये वॉल्यूम राइज जो हमें देखने को मिला है वो एक इंपल्सिव वेव की निशानी है। दूसरी तरफ यहाँ पर अपना गेट जो था वो मंथली टाइम फ्रेम का गेट भी कंप्लीट हुआ है, तो ये भी एक जो है नायाब अलग ही थियरी है जो मैं आ, मेरे स्टूडेंट के साथ में मैंने इसको जो है लॉन्च किया था। एडवांस वन का जो कोर्स था पैंतीस सौ रुपये के आसपास, जो मेरे एप्लीकेशन के अंदर और मेरी वेबसाइट पे दोनों पे आपको मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये गेट थियरी के हिसाब से भी यहाँ से जो है दस गुना का टारगेट अपने को मिल रहा है यहाँ से। तो अभी ये मंथली टाइम फ्रेम का एबीसी हो गया। अभी यहाँ पर ये मंथली टाइम फ्रेम का एक नंबर का वेव जो है ओवरऑल डेवलप हो रहा है और उसके अंदर एक नंबर के अंदर भी हम देखें तो यहाँ पर ये अपना एक बना है, दो बना है और तीन नंबर का वेव जो है वो डेवलपिंग मोड में है, ठीक है। तीन नंबर में एक, दो, तीन, ये चार और तीन का पांच नंबर का लेग जो है मंथली टाइम फ्रेम का लगने वाला है, ठीक है। थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम में जाते हैं, वीकली टाइम फ्रेम में, वहां पर हम देखते हैं तो यहां पर देखिए ओवरऑल ये जो काम चल रहा है ये मे बी पॉसिबिलिटी है कि वीकली टाइम फ्रेम का जो ये जो है यहाँ पर ये थर्ड वेव यहाँ तक है और उसके बाद में ये फोर्थ वेव जो है वो डेवलपिंग मोड में है। वीकली टाइम फ्रेम की फोर्थ वेव है, हो सकता है अभी भी एक दो महीने ये नीचे रहे, ठीक है, बट उसके बाद में ओवरऑल ये जो है बहुत अच्छा स्टॉक है और आने वाले वक्त में अच्छा खासा पैसा आपका वीकली टाइम फ्रेम में भी हमें जो बनाकर दे सकता है, ऐसा हमें क्लियरली इंडिकेशन यहाँ पर जो है मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अच्छे से, तो कुछ ऐसा खेल ये चल रहा है, एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पांच, ऐसा कुछ काम होगा अभी। उसके बाद में फिर एबीसी बनेगी, ठीक है। तो अभी ये ऊपर चलना है, अभी ये ऊपर जो है जाना है इसको। ये बात वीकली टाइम फ्रेम में, उसके बाद में डेली टाइम फ्रेम में। अभी ये जो है रिसेंट अपना आने वाले आ, मैं अगर बात करूं तीन चार महीने का अपना व्यू जो है अपने सामने ओपन हो जाएगा bhel ये स्टॉक के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभी अपने सामने ये कुछ ऐसा डेवलप हुआ है, ए वेव, बी वेव और ये सी वेव। तो यहाँ पर हम zero to B trend line draw कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी ट्रेंड लाइन को मैं जो है एक बार के लिए रिमूव करता हूँ। ये पूरा खेल देखिए माइंड सेट का है। अभी भी कई लोगों का माइंड ये एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं होगा कि ये तेजी वापस से ऊपर की तरफ चालू होगी, क्योंकि कई सारे लोगों को जो है अभी इस तरीके से मार्केट नीचे आया है तो डरा डराया गया है। पर्टिकुलर मैं बात करूं न्यूज़ चैनल के ऊपर, तो न्यूज़ चैनल के ऊपर इस तरीके से बात होती है कि हर रोज वो अपना व्यू जो है चेंज करते हैं दोस्तों। हर रोज, आज ऐसा व्यू, कल दूसरा व्यू, परसों तीसरा व्यू, और उस वजह से लोग जो है न्यूज़ चैनल को देखते देखते भी ज़्यादातर एक फोमो में आ जाते हैं, एक डर के सिचुएशन में जो है आ जाते हैं, ठीक है। तो ये काम होगा।
अभी इसका भी चार्ट ऐसा डेवलप हो रहा है कि ये भी जो है, अगर मैं वक्त गिनूं यहाँ से तो तकरीबन तकरीबन 128 दिन के आसपास का वक्त इसका जो है बीत चुका है। अभी यहाँ से आगे हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो 180 दिनों के आसपास अपना जो छः महीने का जो टाइम पीरियड था वो कंप्लीट होगा, ठीक है। तो 180 दिन के हिसाब से मैं अगर यहाँ से वक्त गिनूं, वैसे तो यहाँ से गिनना चाहिए क्योंकि इसको ज़्यादा दूर छोड़ के ये जा नहीं पाया है कीमत, ठीक है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये जो है 180 190 दिनों का जो वक्त है वो दिसंबर मंथ के आसपास कंप्लीट हो रहा है। क्योंकि ये पीएसयू स्टॉक है तो पीएसयू स्टॉक अक्सर देखा जाता है कि थोड़ा प्राइवेट सेक्टर के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा वक्त लेते हैं, एक आध एक आध महीना ज़्यादा लेते हैं। तो ये जनवरी मंथ तक जो है अपना काम कंप्लीट कर लेगा BHEL और यहाँ से वापस से ऊपर की उसकी मोमेंटम जो है वो चालू हो जाएंगी। टारगेट इसके नए निकल के आएंगे वो तकरीबन तकरीबन अपना जो है 400 से साढ़े चार सौ रुपये के आसपास के निकल के आने वाला है, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा एनालिसिस अपना BHEL bhel के ऊपर। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप अगर हमारे साथ में हमारे कोर्सेज में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप जो है हमारी इस कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। अगर इसका आइडिया और चाहिए आपको तो हमें व्हाट्सअप या फ़ोन कॉल पर भी आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। तो thank you for watching video, thank you very much. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।